हेलो फ्रेंड्स, अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि आपको लेटेस्ट अपडेट मिलती रहे।
Hello friends, welcome to Kp Classes. आज हम LINEAR ALGEBRA की एक और प्रॉब्लम सॉल्व करेंगे जो IITJAM 2017 के अंदर न्यूमेरिकल आंसर टाइप क्वेश्चन में पूछा गया है। और ये क्वेश्चन बेसिकली companion matrix की है और companion matrix को मैं डिटेल में समझा रखा है और उस वीडियो की मैं लिंक आपको डिस्क्रिप्शन दे दूँगा, तो आप चाहो तो वो वीडियो देख सकते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, और क्वेश्चन है let alpha beta gamma delta be a eigen value of the matrix. तब हमको फाइंड आउट करना है कि alpha square beta square gamma square plus delta square की सम की वैल्यू क्या होगी। तो देखिए फ्रेंड्स, companian matrix में क्या होता है कि जो लास्ट वाला कॉलम होता है उसी से हम उसकी क्या बनाते हैं, कैरेक्टरिस्टिक इक्वेशन बनाते हैं। क्योंकि उसमें क्या होता है कि जैसे फोर क्रॉस फोर की मैट्रिक्स है तो उसके जो first, first three column, column क्या होते हैं, फिक्स हो जाते हैं। जैसे देखो फ्रेंड्स, इसमें फिक्स है फर्स्ट, सेकंड और ये थर्ड। अब देखिए इसमें आइगन वैल्यूज क्या बन जाएगी। सपोज करिए कि ये कोई भी, अ, लैम्डा इसकी आइगन वैल्यू है तो फोर क्रॉस फोर की इक्वेशन बनेगी लैम्डा फोर माइनस, ये क्या होता है, कॉफिशिएंट होता है लैम्डा थ्री का, उससे एक कम का होता है, तो ये हो गया टू लैम्डा क्यूब माइनस, ये उससे एक और कम का होता है तो ये आ गया लैम्डा स्क्वायर, नेगेटिव है तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, प्लस हो जाएगा two lambda plus constant value क्या है, ज़ीरो है, बराबर ज़ीरो। ये इसकी क्या आ जाएगी, कैरेक्टरिस्टिक इक्वेशन। जब मैंने इसकी लैम्डा इसकी क्या मानी, आइगन वैल्यू, और कैले हैमिल्टन थ्योरम से अगर कोई मैट्रिक्स है उसकी आइगन वैल्यू उसको क्या करती है, उस कैरेक्टरिस्टिक इक्वेशन को क्या करती है, सेटिस्फाइड करती है। ठीक है, तो मैं डायरेक्ट यहाँ पे लैम्डा पुट कर, कर दिया। अब देखिए इसको थोड़ा सॉल्व कर लेते हैं। लैम्डा कॉमन ले लिया मैंने यहाँ पे, two lambda square minus lambda plus two equals to zero, lambda lambda square lambda minus two minus one lambda minus two equals to zero. तो लैम्डा बराबर एक तो जीरो आइगन वैल्यू आ गई इसकी, और एक इसका फैक्टर आ गया लैम्डा स्क्वायर माइनस वन, और एक फैक्टर आ गया इसका लैम्डा माइनस टू। तो इसकी आइगन वैल्यूज क्या होगी, lambda equals to zero, lambda equals to plus one और एक माइनस वन और एक आ गई टू आ गई। ठीक है, तो इसका डिनोट कर देते हैं इसको अल्फा से, इसको बीटा से, इसको गामा से और इसको डेल्टा से। अब हमको क्या करना है, इनके सभी के स्क्वायर का सम फाइंड आउट करना है। तो यहाँ क्या आएगा, zero plus one plus one plus four, क्या आ गया, alpha square plus beta square plus gamma square plus delta square. क्या फाइंड आउट हो गया, four plus five plus six plus zero यानी कि सिक्स। तो न्यूमेरिकल टाइप का आंसर में इसका वैल्यू क्या आ जाएगी, सिक्स आ जाएगा इसका आंसर।